नमस्कार, मैं हूँ मृत्युंजय कुमार झा और आज हम बात करने जा रहे हैं एक अहम मुद्दे की। मुद्दा यह है कि क्या बिचौलिए खा गए आपके शक्कर? ये सवाल इसलिए क्योंकि थोक और रिटेल का जो भाव है चीनी का, उसमें एक बड़ा अंतर है। और क्या आप जानते हैं कि जिस चीनी का आप चालीस रुपए प्रति किलो से ज्यादा का भाव चुकाते हैं, थोक में उसका भाव छब्बीस रुपए प्रति किलो से भी कम है। जी हां, ये सच है। थोक बाजार में चीनी की कीमतें कम होने का फायदा आपको नहीं मिल पा रहा है। आखिर ऐसा क्यों और क्या है ये पूरा मामला, आइए देखते हैं ये रिपोर्ट।
कोई त्योहार हो, खुशी का मौका हो, मीठे के बिना तो भारतीयों की जिंदगी अधूरी सी लगती है। इसलिए तो चीनी की अहमियत आम लोगों की जिंदगी में काफी ज्यादा है। लेकिन क्या हो अगर इसी चीनी की मिठास आपके खाने में कम हो जाए? क्या हो कि जिस चीनी की कीमत कम होनी चाहिए उसके लिए आपसे बढ़ा चढ़ाकर दाम वसूले जाएं? और क्या आप ये जानते हैं कि आपकी जिंदगी से ये मिठास कोई और नहीं बल्कि बिचौलिए छीन रहे हैं? दरअसल चीनी के रिटेल और wholesale भाव में बड़ा अंतर है, जिसकी वजह से आपको चीनी के ज्यादा दाम चुकाने पड़ रहे हैं। महाराष्ट्र में चीनी मिलें 25 से 26 रुपए प्रति किलो के भाव पर चीनी बेच रही हैं और जो कि 28 महीने में चीनी का सबसे कम भाव है। लेकिन चीनी के रिटेल भाव पर इसका कोई खास असर देखने को नहीं मिल रहा है। रिटेल में चीनी का भाव करीब 40 रुपए प्रति किलो है, यानी थोक भाव के मुकाबले करीब 15 रुपए ज्यादा प्रति किलो महंगी चीनी है। जबकि जानकारों के मुताबिक भाव में सात रुपए से ज्यादा का अंतर नहीं होना चाहिए। आपको बता दें कि विदेशी वायदा बाजार में चीनी का भाव 9 साल के निचले स्तर पर है। अप्रैल में तो चीनी का थोक भाव 10 फीसदी से ज्यादा लुढ़का और अक्टूबर से अब तक भाव करीब 25 फीसदी तक कम हो चुका है। यानी बाजार में तो चीनी के भाव काफी कम हो गए हैं, लेकिन आपको ये फायदा नहीं मिल पा रहा है। और वो भी इस साल चीनी का रिकॉर्ड उत्पादन के बाद भी रिटेल दाम ज्यों के त्यों हैं। मध्य अप्रैल तक करीब तीन करोड़ टन चीनी का उत्पादन हो चुका है, जो पिछले साल के मुकाबले करीब पचास फीसदी ज्यादा है। चीनी के थोक दाम गिरने से चीनी मिलें गन्ना किसानों का बकाया भुगतान नहीं कर पा रही हैं। चीनी मिलें भी नुकसान की दलील दे रही हैं। दूसरी तरफ रिटेलर्स चीनी का ज्यादा भाव लेकर चांदी काट रहे हैं। दिल्ली से सुमन के साथ मृत्युंजय कुमार झा, जी मीडिया।
तो जी हाँ, देखा आपने ये रिपोर्ट कि किस तरह से थोक भाव और खुदरा भाव में एक बड़ा अंतर यहाँ पर सामने देखने को मिल रहा है। थोक में चीनी के दाम लगातार कम हो रहे हैं। 28 महीने में सबसे कम दाम है चीनी के थोक बाजार में और अंतर्राष्ट्रीय बाजार में भी कीमतें गिर रही हैं, लेकिन इसका फायदा कंज्यूमर को नहीं मिल पा रहा है। इस पर बातचीत करने के लिए हमारे साथ दो खास मेहमान हैं। हमारे साथ हैं प्रफुल्ल विठलानी, जो कि चेयरमैन हैं all India sugar trade association के, और साथ ही हमारे साथ एम मनिक्कम हैं, चेयरमैन शक्ति शुगर्स के। आप दोनों का बहुत बहुत स्वागत है। मेरा सबसे पहला सवाल प्रफुल्ल विठलानी जी आपसे ये होगा कि जो एक पंद्रह रुपए तक का गैप है, जो एक्स मिल प्राइस है, जो जिस भाव पर चीनी मिले चीनी बेचती हैं और जो चीनी हम खरीदते हैं रिटेलर से, इन दोनों के बीच प्राइस में करीब करीब पंद्रह रुपए का अंतर है। क्या आपको लगता है कि ये अंतर जस्टिफाइड है या फिर आपको लगता है कि कहीं ना कहीं रिटेल में मुनाफाखोरी हो रही है?
नहीं, देखिए ऐसा है कि मैंने सुबह आज आपको इंटरव्यू दिया था Zee Business पे फ़ोन पे, और फिर मैंने ईमेल से आपको एक वेबसाइट भी भेजी थी, लिंक भेजी थी जो गवर्नमेंट के retail price बताती है।
हम्म। हम्म।
ये जो चालीस रुपए के प्राइस रहते हैं वो स्पेशलिस्ट sugar रहती है, जो नॉन सल्फर या जो पैकेट की जो रहती है वो रहती है। आज के गवर्नमेंट के प्राइस दिल्ली के थर्टी थ्री रुपीज़ है, बॉम्बे के थर्टी एट है, कलकत्ता के थर्टी सिक्स है, चेन्नई के थर्टी फाइव है, रिटेल बेसिस पे है। ऐसा है कि हमारे मणिकम साहब जो है वो तमिलनाडु साउथ से है। साउथ में दो साल से गन्ने का उत्पादन काफ़ी कम होने से वहाँ पे चीनी बहुत कम बनी हुई है, तो उस समय उधर प्राइस थोड़े ऊपर है। कलकत्ता एक रीजन है, ऐसा हिंदुस्तान में छः से आठ स्टेट में ज़्यादा प्रोडक्शन sugar का होता है और कंजप्शन है पूरे हिंदुस्तान में होता है। तो जहाँ पे जैसे लॉन्ग डिस्टेंस है प्रोड्यूसिंग सेंटर से, वहाँ के दर अलग रहते हैं। ये जो प्राइस है एक्चुअली जो छः महीने के पहले के प्राइस थे वो 43 से लेके 35 तक दिल्ली में आ गए हैं। जो पर्टिकुलरली कोई आप बड़े मल्टी स्टोर्स के अंदर स्पेशली sugar लेते हैं उनके चालीस रुपए के दाम है, पर हाँ रिटेल का जितना चाहे उतना प्राइस इतना कम नहीं आता है जब तक वो लोग जूने प्राइस की लिए रही थे, क्योंकि एक महीने के अंदर दस रुपया दस परसेंटेज प्राइस गिरे हैं। दस परसेंटेज आप पकड़ेंगे तो थ्री रुपीज पर केजी, तो उनके पास अगर पुराने दाम की चीनी पड़ी है तो रिटेलर वो पहले पूरी करते हैं, वो नुकसानी करके कभी बेचते नहीं है।
हाँ। नहीं चलिए, लेकिन ये बात आप कह रहे हैं, आ, लेकिन एक बड़ा सवाल यही है कि कंज्यूमर को पंद्रह रुपए महँगा चीनी क्यों खरीदना पड़ रहा है। हम आपको एक sugar प्राइस का गणित दिखाने जा रहे हैं कि आखिर किस तरह से ये भाव कैलकुलेट होता है। ये देखने के बाद ये समझ पाएँगे आप कि आपकी जेब पर क्यों सस्ती चीनी का असर नहीं पड़ रहा है, आपसे ज्यादा क्यों वसूला जा रहा है, हकीकत क्या है, ये आपको जानना चाहिए। एज ए कंज्यूमर आपके लिए आपका ये जानने का हक है कि आप जो प्राइस पे कर रहे हैं चीनी का वो कितना जायज है, क्या आपसे ज्यादा पैसे यहाँ पर लिए जाते हैं। ये हम आपको दिखाने जा रहे हैं एक ग्राफिक्स के जरिए। और आप देखिए कि जो थोक का भाव है चीनी का, ये एक्स मिल प्राइस है, यानी जिस भाव पर चीनी मिलें चीनी बेचती है ट्रेडर को, थोक कारोबारियों को, उसका भाव 25 से 26 रुपए प्रति किलो है महाराष्ट्र में। एक्स मिल प्राइस इसे बोलते हैं आ, मिलों की भाषा में। और जो रिटेल का भाव है वो 40 रुपए प्रति किलो के ऊपर ही है, करीब करीब 14 से 15 रुपए का गैप है रिटेल के प्राइस में और एक्स मिल प्राइस में। रिटेल थोक में अंतर कितना होना चाहिए, जो sugar market के एक्सपर्ट हैं उनका ये मानना है कि 6 से 7 रुपए प्रति किलो से ज्यादा का फर्क रिटेल और थोक में नहीं होना चाहिए। यानी अगर 26 रुपए का भाव एक्स मिल प्राइस का है तो बत्तीस से तैंतीस रुपए तक का भाव रिटेल में होना चाहिए, जबकि अंतर है चौदह से पंद्रह रुपए, यानी करीब सात से आठ रुपए आप ज्यादा चुका रहे हैं चीनी के। जो चीनी आपको बत्तीस से तैंतीस रुपए या चौंतीस रुपए मैक्सिमम के भाव पर आपको मिलनी चाहिए, वो चीनी आप चालीस रुपए प्रति किलो खरीद रहे हैं। ये एक बात है। और एक और जो दूसरी गणित है कि चीनी का जो प्राइस है, एक्स मिल प्राइस छब्बीस रुपए प्रति किलो है। उसके बाद अगर इसको मार्केट में आता है तो पाँच परसेंट का जीएसटी लगता है और जो तमाम खर्चे हैं पाँच परसेंट जीएसटी के बाद इसका प्राइस हो जाता है करीब करीब सत्ताईस रुपए तीस पैसे प्रति किलो। आप देखिए जो पूरा सर्कुलेशन है, मिल से निकलकर आपके किचन तक चीनी पहुंचने का जो पूरा आ, आ, ये सफर है वो किस तरह से तय होता है। उसके बाद जब ये जीएसटी लगता है तो ट्रांसपोर्टेशन, इंश्योरेंस, हैंडलिंग, ये तमाम चार्ज लगाकर चीनी का भाव हो जाता है तीस रुपए तीस पैसे किलो। wholesale से रिटेल पहुंचने में खर्च जो आता है उसको जोड़ दिया जाए अगर तो करीब करीब तीस रुपए अस्सी पैसे या इकतीस रुपए आप मान सकते हैं, ये पूरा खर्च आता है wholesale से रिटेल में आपके मोहल्ले के मोहल्ले की दुकान में पहुंचने में। अगर रिटेलर का मार्जिन जोड़ दिया जाए, जानकारी ये मानता है कि दो से तीन रुपए प्रति किलो का मार्जिन काफी ठीक ठाक है मार्जिन है रिटेलर के लिए, तो ये भाव हो जाता है तैंतीस से चौंतीस रुपए प्रति किलो और आप चुका रहे हैं चालीस रुपए प्रति किलो। ये एक बड़ा सवाल है कि आखिर कंज्यूमर की जेब पर डाका क्यों डाला जा रहा है। बेजॉन मिश्रा जी, आप कंज्यूमर के मुद्दे को लगातार उठाते रहते हैं, क्या आपको लगता है कि ये कंज्यूमर की जेब पर डाका है?
बिल्कुल, हम हम ये समझते हैं कि ऐसा इसलिए होता है क्योंकि हमारे देश में सरकार को जो नियंत्रण करके रखना चाहिए you know कीमत पे you know demand and supply को एक्चुअली सही ढंग से मैनेज करने के लिए सरकार को हस्तक्षेप करना पड़ता है और करना चाहिए भी। और ये सारे जो पीडीएस वगैरह में जो हम लोग चीनी के वितरण वगैरह जो होता है, उसी से मतलब मार्केट प्राइसेस को कंट्रोल करना चाहिए। और हम समझते हैं कि हमारे जो तंत्र में you know state government इस पे नज़र नहीं रखते हैं, वो डिमांड सप्लाई पे नज़र नहीं रखते हैं, जिसके चलते ये मुनाफाखोरी शुरू हो जाता है और एक आम जनता को चीनी का भाव का ज़्यादा कीमत देना पड़ जाता है, क्योंकि आफ्टर ऑल चीनी हर परिवार में ज़रूरत पड़ता है, हर रोज़ ज़रूरत पड़ता है, क्योंकि चाय पे लोग चीनी डालकर पी, पीते हैं और चीनी का काफ़ी खपत होता है हमारे देश में।
हम्म। हम्म।
तो हम लोग मिठाई भी बनाते हैं, मिठाई भी खरीदते हैं, तो हम समझते हैं कि इस पे ज़रूर सरकार को हस्तक्षेप करना चाहिए और उनको लोगों को एक मतलब कंट्रोल में लाना चाहिए कि आप दस परसेंट से ज़्यादा नहीं ले सकते हो आपका मार्जिन, रिटेल मार्जिन, या मैक्सिमम फिफ्टीन परसेंट। ट्रांसपोर्टेशन कीमत आपको जोड़ना होगा, टैक्सेशन जोड़ना होगा, जो भी कीमत है उस कीमत का एक सीलिंग लगा देना चाहिए। सीलिंग लगा दे, उसके नीचे आप जितना बेचना चाहो आप बेच सकते हो, लेकिन उस सीलिंग से ऊपर नहीं बेच सकते हो। तो इस ढंग का एक नियम लाना चाहिए।
हम्म। हाँ।
हमारे देश में इंटरनल ट्रेड का प्राइसिंग को लेकर जब तक वो एसेंशियल कमोडिटीज ना घोषित हो जाए उसका कोई प्राइस कंट्रोल होता नहीं है। तो हम समझते हैं कि इस ढंग के सामानों को पे एसेंशियल कमोडिटीज एक्ट लागू हो जाना चाहिए और लागू करके रखना चाहिए, लेकिन कोई स्टेट गवर्नमेंट इस पे करते नहीं है क्योंकि इंडस्ट्री बहुत हावी रहते हैं, इंडस्ट्री इन्फ्लुएंस करते हैं इनो सरकारी तंत्र में, और वो इन्फ्लुएंस हमारे कंज्यूमर को बर्दाश्त करना पड़ता है। और कंज्यूमर इसलिए बर्दाश्त कर लेते हैं क्योंकि उनको सुनवाई नहीं होता है, वो कहाँ जाएं, वो कोई सुनने वाले नहीं है।
ओके। हाँ। हम्म। हाँ।
हर चीज को लेकर हम लोग कंपटीशन कमीशन के सामने नहीं जा सकते हैं, हर चीज को लेकर हम लोग you know supreme court के सामने नहीं जा सकते हैं, क्योंकि हम लोग के पास भी आ, सीमित साधन है you know ये सब मुद्दे को उठाने के लिए।
हम्म।
तो चूंकि आप लोग उठाते हो और चूंकि चूंकि Zee Business इस ढंग के मुद्दे को ले जाते हैं सामने, जनता के सामने, तो हम सोचते हैं कि अब सरकार का ध्यान आकर्षित होना चाहिए और हर एक स्टेट गवर्नमेंट को चीनी जैसे चीजों को एसेंशियल कमोडिटीज एक्ट में लाना चाहिए।
हम्म। हाँ। बिल्कुल बिल्कुल। हाँ। हाँ। बिल्कुल बिल्कुल। हाँ। ठीक है, आप ये बात ठीक कह रहे हैं कि आ, सरकार को इसके ऊपर गंभीरता से सोचना चाहिए कि कंज्यूमर की जेब पर क्यों आ, मार पड़ रही है, क्यों कंज्यूमर को ज्यादा पैसे चुकाने पड़ रहे हैं, इसके लिए एक लिमिट तय होनी चाहिए। हमारे साथ एम मनिक्कम भी हैं, चेयरमैन हैं शक्ति शुगर के। Mister Manickam, welcome to the show. मेरा पहला सवाल आपसे, मेरा पहला क्वेश्चन मिस्टर मनिक्कम ये है कि मिल्स को, आ, जो शुगर मिल्स हैं उनको काफी कम प्राइस मिल रहे हैं, 25 से 26 रुपीस पर केजी का प्राइस मिल रहा है, जबकि कंज्यूमर 40 रुपीस पे कर रहा है। What's your take on this?
Um, we have nothing to do with, basically we are selling uh, in South, I think around 29 rupees ex factory.
Hmm.
And most of the retail is around 34, 35, except if you go to, you know, these uh, fancy uh, multinational stores uh, like Spencer's or Nilgiris or something where they might be having a higher markup.
Hmm.
But normal Kirana Wala, it's about 34, 35.
Okay, तो you are saying कि there is no problem in South India.
Not really, not much of a difference.
Okay, ठीक है। विठलानी जी, मिस्टर मनिक्कम का ये कहना है कि दक्षिण भारत में इसको लेकर कोई खास दिक्कत नहीं है, उत्तर भारत में दिक्कत है। तो क्या कुछ डिस्ट्रीब्यूशन को लेकर के, या फिर आपको लगता है कि यहाँ पर बिचौलियों की भूमिका ज्यादा हो जाती है, इसीलिए जेब ढीली करनी पड़ती है कंज्यूमर को?
मृत्युंजय जी, पहली बात तो आपको मैं धन्यवाद देता हूँ कि जो आपने statistics बनाए हैं कि जीएसटी और सब कॉस्टिंग करके क्या दाम में रिटेलर के पास जाती है, तो 31 32 रुपीस के रिटेलर की दुकान में पहुँचने के बाद जैसे आपने बताया, चलो आपके हिसाब से 10 परसेंट या 15 परसेंट पकड़ो तो वो 35 रुपीस के जी होनी चाहिए। तो ये चीनी 35 रुपीस के जी ही अवेलेबल हर जगह पे है। एक्सेप्शनल जो आप नॉर्थ ईस्ट एरिया जो है, जैसे कि वेस्ट बंगाल है या वेस्ट बंगाल का आगे के सात स्टेट जो है हमारे, वहाँ पे कोई sugar के प्रोडक्शन नहीं हो रहे, वो कंज्यूमिंग सेंटर्स है, वहाँ पे थर्टी एट रुपीज़ है। पर हाँ, एक चीज़ मैं आपके बिजनेस Zee Business के माध्यम से कहना चाहूँगा कि अगर आप कोई ऐसी चीनी लेना चाहते हैं जो सल्फरलेस है, जो रिफाइंड होती है दोबारा और उसकी लॉस होती है, तो उसकी कॉस्ट चालीस रुपये के आसपास है, पर ऐसे चीनी जो है वो पैंतीस अड़तीस के आसपास ही है। और दूसरी बात यह है कि इंडस्ट्री की हालत ख़राब है, फार्मर्स की हालत ख़राब है। ट्रेड ने, मैंने जैसे सुबह बताया था कि लास्ट चार महीने में जनवरी से अप्रैल महीने में 1200 करोड़ की लॉस की है।
हाँ हाँ। हम्म।
ट्रेड को तो कभी भी, ट्रेडर्स लोगों को तो कभी भी कोई सब्सिडी या कोई हेल्प मिलती नहीं है।
ठीक है हाँ। चलिए आपके पास दोबारा आऊँगा प्रफुल्ल जी, आपके पास दोबारा लौटूँगा।
उनकी जो 20 लाख, 20 लाख, बीस एक।
नहीं, लेकिन इस बीच इस बीच जो हम खबर दिखा रहे हैं, आज हमने सुबह साढ़े ग्यारह बजे भी इस, इस खबर को उठाया था, अभी भी दिखा रहे हैं। इस खबर का एक बड़ा इंपैक्ट होता हुआ दिख रहा है। Joint secretary sugar and administration Suresh Kumar Vashisht ने कहा है कि रिटेलर की कीमतों को तय नहीं कर सकती है सरकार, लेकिन अगर बाजार में ऐसा हो रहा है, ऐसा हो रहा है मतलब अगर थोक के मुकाबले काफी ज्यादा भाव पर रिटेल में दाम आ, आ, मिल रहे हैं तो इसकी जाँच कराएँगे। और इसके लिए ज्यादा जानकारी के लिए हमारी संवाददाता सुमन हमारे साथ जुड़ी हुई हैं। सुमन, और क्या अपडेट है आपके पास?
मृत्युंजय, जब ये खबर हमारे सामने आई तो हमने आ, सरकारी आ, जो फूड मंत्रालय है उससे संपर्क साधा, तो जॉइंट सेक्रेटरी जो है फूड के आ, सुरेश कुमार वशिष्ठ, जो स्टोरेज और sugar का विभाग भी देखते हैं, और उन्होंने ये बताया कि वैसे तो रिटेलर की जो कीमतें हैं वो सेंट्रल गवर्नमेंट तय नहीं करती है, वो राज्य सरकारें अपने लेवल पे तय करती हैं।
हम्म।
इनफैक्ट मिल की मिल भी जो कीमतें लगाता है sugar प्राइसेस, वो भी उसके उसके मामले में भी सरकार कुछ नहीं कर सकती। लेकिन अगर ऐसा हो रहा है तो वो ये कह रहे हैं कि इस मामले की जाँच होगी और राज्य सरकारों को निर्देश दिए जाएँगे कि वो अपने फूड कमिश्नर्स अपने इलाके और अपने शहरों में, अपने राज्यों में इसकी जाँच कराएँ। मृत्युंजय।
चलिए, शुक्रिया सुमन आपका इस पूरे अपडेट के लिए। तो इस खबर का इम्पैक्ट भी हो रहा है, कहीं ना कहीं सरकार की नॉलेज में ये बात आ रही है और इसके ऊपर आगे जाँच भी हो सकती है, ऐसे संकेत साफ तौर पर मिल रहे हैं। लेकिन बिजॉन मिश्रा जी, आ, क्या क्या होना क्या चाहिए? क्योंकि देखिए ये सिर्फ चीनी की बात नहीं है, कई बार हमने देखा है कि नासिक में दो रुपए प्रति किलो बिकने वाला प्याज दिल्ली में पचास रुपए के भाव बिकता है। बीज का माल कहाँ जाता है, बीज का पैसा कहाँ जाता है, इसकी इसके इसको रोकने के लिए कोई प्रॉपर मैकेनिज्म देश में नहीं है। इसको लेकर किस तरह का ठोस कदम उठाना चाहिए ताकि अगर wholesale में दाम गिर रहे हैं तो इसका फायदा कंज्यूमर को हो। अभी हो ये रहा है कि गन्ना किसान रो रहे हैं, गन्ना किसानों की गन्ना किसान मुश्किल में है, उन्हें बकाया भुगतान नहीं हो पा रहा है। चीनी मिलें मुश्किल में है, चीनी मिलें कहती हैं कि उनकी जो लागत है उत्पादन की वो लागत भी नहीं मिल पा रही है, उससे बाजार का भाव आठ से नौ रुपए नीचे है। तो चीनी मिलें मुश्किल में है, गन्ना किसान मुश्किल में है, कंज्यूमर मुश्किल में है, पैसा खा कौन रहा है?
इसीलिए हम, हम इसलिए कह रहे हैं कि सरकार को एक एसेंशियल कमोडिटीज का एक लिस्ट निकालना चाहिए जि, जिस पे प्राइस के नियंत्रण होना अनिवार्य है। इसी हम चाहते हैं कि हर state government essential commodities act को पालित करे सही ढंग से, उसको नोटिफाई करे।
हम्म।
एसेंशियल कमोडिटीज एक्ट अभी नहीं पालित है, नहीं वो लोग उसको नोटिफाई किया है, जिसके चलते लोग मनमानी मार्जिन्स लेते हैं, मनमानी you know जमाखोरी करते हैं और लोगों से पैसा ले लेते हैं और कंज्यूमर से हाई प्राइस में। तो हम ये चाहेंगे कि हर स्टेट गवर्नमेंट इस पे एक नजर रखे और वो टाइम टू टाइम एक सूची निकाले।
हम्म।
उस सूची में वो लोग ये जरूर बताएँ कि मतलब हमारे फार्मर्स को क्या प्राइस मिलनी चाहिए, हमारे you know minimum support price क्या होना चाहिए, हमारे फैक्ट्री वालों को क्या प्राइस मिलनी चाहिए। हर एक व्यक्ति को एक सीलिंग दे देना चाहिए, लेकिन उस सीलिंग के आधार पे यदि कंपटीशन पे कोई कम दाम में बेचना चाहे वो उसकी मर्जी है, there is no problem.
hmm. हम्म।
लेकिन यदि उससे ज्यादा वो बेचने का कोशिश करें तो उनके ऊपर कार्रवाई होनी चाहिए, उन पे सख्त से सख्त कदम लेना चाहिए ताकि वो जमाखोरी ना करें, वो प्रॉफिटियरिंग ना करें, वो उस ढंग का मार्जिन ना लें सिचुएशन को देखते हुए जिसमें उपभोक्ताओं को नुकसान हो और उपभोक्ताओं के ऊपर बढ़े ना जाए प्राइस को लेकर।
हम्म। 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 हाँ, हाँ।
तो हम चाहते हैं कि हर स्टेट गवर्नमेंट, क्योंकि ये स्टेट सब्जेक्ट है, स्टेट गवर्नमेंट को इस पे एक जरूर एक नीति लाना चाहिए और एसेंशियल कमोडिटीज एक्ट को तुरंत से तुरंत पालित करें वो लोग और एक लिस्ट बनाएँ कि कौन-कौन सा सामान एसेंशियल कमोडिटीज में आता है।
ठीक है, ठीक है, हाँ, हाँ, हम्म, ठीक है, ठीक है, ठीक है, हाँ। विठलानी जी, एक और बड़ा सवाल है, चूँकि आप इंडस्ट्री को काफी करीब से समझते हैं इस पूरे मामले को, क्या कंज्यूमर को इस बात की उम्मीद करनी चाहिए कि जो चीनी मिलें अभी 25 से 26 रुपए के भाव पर चीनी बेच रही हैं, ठीक है अभी 40 रुपए के ऊपर है चीनी का भाव, क्या अगले कुछ दिनों में, कुछ महीनों में कंज्यूमर को राहत मिलने वाली है, दाम कुछ हो सकते हैं?
रिटेल में?
मैं दो तीन बातें बताना चाहूँगा। एक तो ये है कि चालीस रुपया किलो की जो है उससे मेरी राय अलग है कि वो चालीस रुपया स्पेशलिस्ट sugar की है।
हम्म।
रियल चीनी जो ज़्यादा नब्बे परसेंट बिकी जाती है वो पैंतीस छत्तीस रुपये किलो पे अवेलेबल है।
नहीं नहीं विठलानी जी, चालीस रुपए सरकार का मॉडल प्राइस है, चालीस रुपए सरकार का मॉडल प्राइस है और चालीस रुपए से ज्यादा के भाव पर भी चीनी बिक रही है दिल्ली में।
दूसरी बात यह है कि अगर कोई रिटेलर मॉडल प्राइस नहीं है मेरे पास सर, सर मैं आपको जो ईमेल दे चुका हूँ, यहाँ पे ये प्राइस है थर्टी थ्री से थर्टी सिक्स रुपीज़ की आपको ईमेल दे चुका हूँ।
हम्म हम्म
ये गवर्नमेंट के मॉडल प्राइस का ये आज का रेट है।
हम्म
दूसरी बात मैं ये कहूँगा कि अगर कोई रिटेलर के पास पुराने दाम की, कैसे एक महीने में ही तीन सौ रुपया प्रति क्विंटल दाम गिरे हैं, पुरानी चीनी होगी तो वो जब उसके नीचे भाव की चीनी उसके पास आएगी दाम नीचे आएंगे।
हम्म
और एक दूसरी मैं आप बात बताता हूँ कि एक्चुअली हकीकत काफ़ी अलग है। ऐसा है कि दो सौ पचपन रुपया प्रति टन की गन्ना किसान को दिया जाए, आज जो गन्ने का जो दाम दिया जाता है वो दाम में इंडस्ट्री बेच रही है। आपको एक दूसरी बात अभी मैं न्यूज़ पे बता रहा हूँ कि हमारे sugar इंडस्ट्री या sugar सेक्टर के हमारे जो गॉड फादर है श्रीमान श्री शरद पवार जी, वो आज नितिन गडकरी जी को पूरे डेलीगेशन के साथ मिले हैं और ये कोशिश कर रहे हैं कि इंडस्ट्री, फार्मर और ये ट्रेड, जो ट्रेडर्स भी हम लोग ने भी तो हमेशा कुछ ना कुछ तो व्यापार रखते, बीस लाख टन से पांच लाख टन पे आ गए हैं सेमी wholesale और होलसेलर्स, उनको भी बारह सौ करोड़ का नुकसान हुआ है।
हम्म हाँ। हम्म हम्म हाँ।
तो कोई ऐसी प्रक्रिया लाई जाए ताकि पहले तो फार्मर और इंडस्ट्री के लिए कुछ अच्छा हो जाए। और ये एक तरीके से आज की परिस्थिति पूरे वर्ल्ड में अलग है कि पूरे वर्ल्ड में चीनी की अवेलेबिलिटी ज़्यादा है, हिंदुस्तान में साठ लाख टन ज़्यादा है, तो यहाँ पे मार्केट बढ़ने की तो कोई उम्मीद नहीं है, इतनी बात मैं जरूर बता सकता हूँ। बाकी जो है अगर आप जो सल्फरलेस छोड़ के भी डबल रिफाइंड चीनी में जाएंगे तो उसका पैंतालीस पचास रुपया किलो भी रहता है, एक शर्ट सौ रुपये में भी मिलता है और दो हजार तीन हजार में भी मिलता है।
हाँ हाँ। नहीं नहीं ये नहीं नहीं ये कोई
आप कौन सी खरीदी करना चाहते हो उसके ऊपर डिपेंड है।
नहीं नहीं ये तो कोई एक जो जनरल चीनी का प्राइस है विठलानी जी, वो चालीस रुपए के आसपास है, चालीस रुपए से ऊपर भी है और ये बिल्कुल एक मॉडल प्राइस है, ये भी गवर्नमेंट का ही प्राइस है।
हाँ जी, नहीं नहीं नहीं, सिर्फ पैंतीस नहीं सर, नहीं नहीं नहीं।
ठीक है, मैं आपके पास आऊंगा, लेकिन mister Manickam, what's your take on this कि अगर sugar का जो wholesale प्राइस है वो 25 से 26 रुपीज है, तो आपके हिसाब से what should be the retail price?
I mean, it depends upon the distance that you're taking it. Okay, if you're, uh, let's say, uh, 30 rupees ex factory, then you have 5% uh, GST. That takes you to 31 and a half, 32. Then transport, maybe another rupee, 33, and then the retailer margin, uh, handling and everything. So it should be around 35, 36 should be the price of the ex factory is about 30, uh, 30 rupees.
Hmm okay okay चलिए, बहुत बहुत शुक्रिया मिस्टर मनिकम आपका, प्रफुल्ल विठलानी जी आपका और बेजॉन मिश्रा जी आपका हमसे जुड़ने के लिए, इस मुद्दे पर बातचीत करने के लिए। तो इसमें ये बात निकल कर आ रही है कि अगर रिटेलर को, अगर कंज्यूमर को wholesale के मुकाबले काफ़ी ज़्यादा भाव पर चीनी मिल रही है, तो इसको लेकर के सरकार को एक मैकेनिज्म बनाना चाहिए और एक लिमिट तय होनी चाहिए कि अगर wholesale में पच्चीस से छब्बीस रुपए का भाव है चीनी का एक्स मिल प्राइस, तो रिटेल में इसका प्राइस क्या होना चाहिए, इसको लेकर के एक प्रॉपर मैकेनिज्म होना चाहिए। नहीं तो अगर थोक में दाम गिरेंगे तो इसका फायदा कंज्यूमर को आगे भी नहीं मिलेगा।